Jaya Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada
Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada
Jagat Guru Jai Srila Prabhupada Jagat Guru Jai Srila Prabhupada
Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada
Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada
ગુંડો એ ગુંડો એ ગુંડ્યા એ ભાવિ ભાવિ મેં તારા માટે કંઈક લીધું છે મોટું મોટું હોય
ज्ञान की गंगा को बहाया तुमने, कृष्णा की भक्ति को जगाया तुमने।
ભાવિ જોવા
ज्ञान की गंगा को बहाया तुमने, कृष्णा की भक्ति को जगाया तुमने। आपकी महिमा को करे सब याद, आपकी महिमा को करे सब याद।
Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada
Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila Prabhupada.
वचन गुरु के निभाने के लिए उठा लिया बीड़ा तुमने जाने के लिए। वचन गुरु के निभाने के लिए उठा लिया बीड़ा तुमने जाने के लिए। बांट दिया तुमने कृष्णा नाम का प्रसाद, बांट दिया तुमने कृष्णा नाम का प्रसाद।
Jaya Prabhupada Jai Srila Prabhupada Jai Prabhupada Jai Srila.
वेदांत स्वामिन् इति नामिने नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। गोविंद जय जय गोपाल जय जय राधा रमण हरि गोविंद जय जय। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरिनाम संकीर्तन यज्ञ की जय, समवेत भक्त वृंद की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, गुरुदेव महाराज की जय, श्रीमद् भागवतम की जय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपगदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वंदे अहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरु वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्यदेवं। श्री राधा कृष्णपादां सहगणा ललिता श्री विशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जयतां सुरतो पंगोर मम मंदमते गतिर मत्सर्वस्वपदाम्भोजो राधा मदनमोहनौ। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। गोविंदाय नमो नमः। गोविंदाय नमो नमः। नमः पंकजनाभाय, नमः पंकजमालिने, नमः पंकजनेत्राय, नमस्ते पंकजांघ्रिये। पंचतत्वात्मकं कृष्ण भक्तरूप स्वरूपकं भक्तावतार भक्ताख्यं नमामि भक्तशक्तिकम्। गुरुवे गौरचंद्राय राधिकाये तदालये कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयं मुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवते उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टकी। हरे कृष्ण। तो अभी Bhadra Purnima आ रही है, तो आज का श्रीमद् भागवतम का क्लास Bhadra Purnima के ऊपर लेने की कोशिश करते हैं। साथ साथ आज वामन द्वादशी भी आ रही है कल, तो वामन द्वादशी के ऊपर भी दो शब्द कहेंगे। पहले सबसे पहले हम Bhadra Purnima के ऊपर बोलने जा रहे हैं। श्रीमद् भागवत के बारहवें स्कंद के तेरहवें अध्याय के तेरहवां श्लोक, ट्वेल्व थर्टीन थर्टीन, उसमें सूत गोस्वामी बता रहे हैं, ये श्रीमद् भागवत के बारहवां स्कंद का आखिरी चैप्टर है, आखिरी अध्याय है। और आखिरी अध्याय में ये तेरहवां श्लोक में सूत गोस्वामी बता रहे हैं, पौष्टपद्यां पौर्णमास्यां हेम सिंह समन्वितं ददाति यो भागवतं स याति परमां गतिम्। पौष्टपद्यां पौर्णमास्यां हेम सिंहं समन्वितं ददाति यो भागवतं स याति परमां गतिम्। पौष्टपद्यां पौर्णमास्यां हेम सिंहं समन्वितं ददाति यो भागवतं स याति परमां गतिम्। पौष्टपद्यां पौर्णमास्यां हेम सिंह समन्वितं ददाति यो भागवतं स याति परमां गतिम्। कोई दोहराना चाहेगा?
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत
हरे कृष्ण, जय गुरुदेव।
प्रणाम। हरि बोल, हरि बोल। श्री प्रभुपाद की जय। द्रौपद्यां पौर्णमास्यां हेमसि हेमसिंह समन्वितं ददाति यो भागवतं स याति परमां गतिम्। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, जय गुरुदेव। और कोई दोहराना चाहते?
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
दंडवत प्रणाम माता जी।
प्रभु जी अध्याय बारह में कौन से श्लोक है?
नहीं, बारहवां स्कंध है, बारहवां स्कंध का तेरहवां अध्याय का तेरहवां श्लोक है, ट्वेल्व थर्टीन थर्टीन,
वो तो मेरे पास नहीं है। हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत।
बारहवां स्कंध।
वन तीन मेरे पास है, मेरे पास नहीं है वो। हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत।
ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात। और कोई दोहराना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो अनुवाद और तात्पर्य में चलते हैं। अनुवाद और तात्पर्य भाई एसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद महाराज की जय। ये अध्याय का नाम है श्रीमद् भागवतम की महिमा। उसमें सुत गोस्वामी बता रहे हैं, जैसे कि हम जानते हैं कि शुकदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को सात दिन श्रीमद् भागवत की कथा कही थी, और वो सात दिन का आखिरी दिन ये है भाद्र पूर्णिमा। और ये भाद्र पूर्णिमा अभी आ रही है, मतलब तीन चार, तीन चार दिन में। और अभी भागवत कथा चल रही है, किसके बीच में? शुकदेव गोस्वामी और परीक्षित के महाराज के बीच में चल रही है सात दिन की कथा। वो अभी तीन दिन में भाद्र पूर्णिमा में पूर्णाहुति होने वाली है। और वो उस कथा के बारे में सुत गोस्वामी बता रहे कि जो उन्होंने शुकदेव गोस्वामी को बोलते हुए सुना था और परीक्षित महाराज को बता रहे थे, वो तो चीज, वो बात सुत गोस्वामी अभी बता रहे हैं। कहते हैं अनुवाद में, अनुवाद और तात्पर्य भाई ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद महाराज की जय। यदि कोई व्यक्ति भाद्र मास की पूर्णमासी को, भाद्र मास की पूर्णमासी यानी कि भाद्र पूर्णिमा, यदि कोई व्यक्ति भाद्र मास की पूर्णमासी को सोने के सिंहासन पर रखकर श्रीमद् भागवतम का दान उपहार के रूप में देता है तो उसे परम दिव्य गंतव्य प्राप्त होगा। तो मैं फिर से ये अनुवाद दोहराता हूं। यदि कोई व्यक्ति भाद्र मास की पूर्णमासी को सोने के सिंहासन पर रखकर श्रीमद् भागवतम का दान उपहार के रूप में देता है तो उसे परम दिव्य गंतव्य प्राप्त होगा।
हाँ, तो ये ओरिजिनल अनुवाद है। तात्पर्य, तात्पर्य बाय सी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद महाराज की जय। तात्पर्य, श्रीमद् भागवतम के को सोने के सिंहासन पर रखना चाहिए, क्योंकि यह समस्त साहित्य का राजा है। भाद्र मास की पूर्णमासी को साहित्य का राजा रूपी सूर्य सिंह राशि पर स्थित होता है और ऐसा दिखता है मानो राज सिंहासन पर बिठाया गया हो। ज्योतिष के अनुसार सूर्य सिंह राशि में सर्वोच्च स्थिति पर होता है। इस प्रकार मनुष्य बिना किसी बंधन के इस परम दिव्य ग्रंथ श्रीमद् भागवतम की पूजा कर सकता है। तो यहाँ पे दो विषय आता है, दो विषय है आज के श्लोक के अंतर्गत। एक पहला विषय है श्रीमद् भागवतम और दूसरा विषय है ददाती, देने का, हाँ, उपहार में देने का। और कैसे देने का यहाँ बताया है कि सोने के सिंहासन पर। क्यों? क्योंकि ये ग्रंथों का राजा है। जैसे कि एक वेद का चार वेद का हिस्सा किया वेद व्यास जी ने, उसके बाद अठारह पुराण, एक सौ आठ उपनिषद और कई संहिताएँ बताई गई। तो ये सभी शास्त्रों का जो निचोड़ है वो श्रीमद् भागवतम है। आप जैसे कि आप सब जानते हैं कि व्यासदेव जी को ये सभी शास्त्र जन लोकहितकारिणों के लिए का किया, क्योंकि कलयुग के लोग मंदाह सुमंद मतयो मंद भाग्य उपद्रता, तो ऐसे मंद बुद्धि वाले व्यक्ति को शास्त्र याद नहीं रहेगा, इसलिए उन्होंने लिपि अवतार किया। और ये सभी शास्त्र लिपि अवतार में करने के बावजूद भी उनको मन की शांति नहीं हुई। और उनके गुरु नारद मुनि के द्वारा जब आदेश दिया गया कि आपने जानते हुए भी पता नहीं कैसे भगवान की महिमा का वर्णन नहीं किया है, भगवान की आपने सब कुछ लोकहितकारिणों कार्य किया लेकिन भगवान की महिमा का वर्णन नहीं किया, हाँ, इसीलिए आपको मन की शांति नहीं है। आप अपने ज्ञान में परिपूर्ण हैं। नारद मुनि व्यासदेव जी को कहते हैं कि आप तो सभी कुछ त्रिकालज्ञ है, आप सब कुछ जानते हैं, आपके पास पूर्ण ज्ञान है, लेकिन ये भगवान की महिमा नहीं हुई, इसीलिए आपको मन की शांति नहीं हुई। तो ये चीज हम सब जानते हैं हमारे जीवन में कि हमें सब सीख लेना है कि इवन व्यासदेव जी जैसे भागवत के और सनातन धर्म के शास्त्र के रचयिता, उनको भी मन की शांति तब प्राप्त हुई जब भगवान की महिमा का गुणगान किया। और भगवान की महिमा का गुणगान तब होता है हमारे जीवन में, बोलने से नहीं होता। भगवान की महिमा का गुणगान कैसे होता है? भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम। हाँ, भगवान भोक्ता है, ये समझकर ये ये बात बताना चाहिए। तो ये भोक्ता है भगवान, और इस तरह ज्ञात्वा माम शांति मृच्छति, इस तरह व्यक्ति को पूर्ण शांति की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पे बताया है दूसरा, दूसरी बात है कि इसको पूर्णमासी यानी कि पूर्णता का स्वरूप है। ये एकमात्र ग्रंथों का राजा है जो अमलम पुराण है। श्री चैतन्य महाप्रभु कहते हैं ये अमलम पुराण है, इसमें कोई काला दाग नहीं है। और इसको आ, सोने के सिंहासन पर, सोने का सिंहासन क्या क्यों कहा? क्योंकि सोना अति कीमती धातु है और सबसे श्रेष्ठ धातु में सबसे श्रेष्ठ, और वो भी सबसे श्रेष्ठ दिन पूर्ण पूर्णमासी के दिन। हाँ, इसको सच्चे हृदय से दूसरे जीवों का कल्याण के लिए देना चाहिए। अगर आज के समय में आचार्यगण बताते हैं कि अगर आज के समय में सब लोग यथाशक्ति में सोने का सिंहासन नहीं ला सकते तो क्या करना चाहिए? तो वो भी हम चर्चा करेंगे कि जैसे कि भगवान के चरणामृत, भगवान के पाद प्रक्षालन का जल स्वर्ग से जब इस पृथ्वी पर आ, आ रहा था गंगा के नाम से, तो भगवान शिव ने देखा कि भगवान के पाद प्रक्षालन आए हैं और भगीरथ राजा की प्रार्थना से उन्होंने गंगा जी को अपने मस्तिष्क पर धारण किया। अपने मस्तिष्क पर धारण करने का अर्थ क्या है कि वो तो वैष्णवानाम यथा शंभो, वो परम वैष्णव है, वो अपने हाथ से भी ले सकते थे गंगा जी, लेकिन उन्होंने सोचा कि अपना सर्वश्रेष्ठ अंग जो है मेरा सर, उसके ऊपर भगवान के पाद प्रक्षालन होना चाहिए, और पाद प्रक्षालन का जल उन्होंने सर पे स्वीकार किया। तो गंगा जी का अवतरण भगवान शिव ने अपने सर पर धारण किया। तो सर जो है वो एक प्रतिनिधित्व करता है कि हम उसको पूरी तरह सम्मान देते हैं और सर्वश्रेष्ठ तरह स्वीकार करते हैं। तो श्रीमद् भागवत भी हमें अगर सोने के सिंहासन पे आज के युग में नहीं दे पाए तो भी हम अपने सर पे रख के दूसरों को श्री श्रीमद् भागवतम दे सकते हैं। जैसे कि आ, गीता में भगवान का शब्द है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। हाँ, पत्रम पुष्पम फलम तोयम, ये सब चीज को भगवान को आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी भगवान कहते हैं इससे इंपॉर्टेंट क्या है, यो मे भक्त्या प्रयच्छति। अगर हम अपने सच्चे हृदय से जीव के कल्याण के लिए, अपना उद्धार के लिए नहीं, हाँ, अपना दिव्य गंतव्य की सोच नहीं, वो सकाम कर्म है, लेकिन एक जीव का कल्याण करना है। क्यों करना है? क्योंकि इससे भगवान की प्रसन्नता प्राप्त होती है। हाँ, जब भगवान की प्रसन्नता प्राप्त होती है तो इस भाव से जब हम आ, सच्चे हृदय से गदगद होकर हाँ, कोई योग्य वैष्णव को या भक्त को अगर हम अपने मस्तिष्क पर श्रीमद् भागवतम धारण करके भगवान के सामने उसके सर पर दिया जाता है तो वो भी वही प्रमाण साबित होता है कि हमने श्रीमद् भागवत को सर्वश्रेष्ठ आदर सहित उपहार दिया, आदर सहित उपहार दिया। तो ये कलयुग का मानवी कर सकता है। अपनी यथाशक्ति के अनुसार हमें श्रीमद् भागवत ये उपहार सबको देना चाहिए। Bhadra Purnima का सुवर्ण अवसर आ रहा है अभी दो तीन दिन में, तो ये हमारे लिए एक सुनहरा अवसर है कि हमें इस भागवत को देना चाहिए। अभी यहाँ पे तात्पर्य में प्रभुपाद जी बताते हैं कि भागवत तो साहित्य का राजा है, ग्रंथों का राजा है, ग्रंथ राज है, इसीलिए उसको सर्वश्रेष्ठ आसन पर बिठाना चाहिए। और दूसरी बात बताई गई कि सिंह राज उस समय पूर्ण पूर्णमासी के दिन सूर्य सूर्य देवता जो है सभी देवताओं में प्राधान्य माना जाता है, और वो सूर्य देवता भी सिंह राशि, सिंह राशि जो है, सिंह जंगल का राजा है, और वो भी सूर्य देवता उस समय सिंह राशि में सर्वोच्च स्थिति में रहते हैं। उस समय अगर हम श्रीमद् भागवत दूसरे को देते हैं तो उसके बारे में कहना ही क्या। तो ये भगवान का एक अनुकंपा है कि हर एक व्यक्ति ये कार्य कर सकता है। अभी ये कार्य क्यों करना है, ये भागवत के बारे में हम अभी देखेंगे कि श्रीमद् भागवत का ये त्योहार हम क्यों मनाते हैं, इसके पीछे क्या-क्या बातें हैं, तो ये चीज हम देखेंगे अभी।
कि ये भद्र पूर्णिमा में दो सब्जेक्ट के ऊपर हमने संक्षिप्त में वर्णन किया। एक है श्रीमद् भागवत और दूसरा है ददाती, यानी कि उपहार में देने का। अभी इसके बारे में अलग अलग जगह में क्या क्या बताया गया है। ये पद्म पुराण में लिखा है कि संसार सिंधु को पार करने के लिए अगर कोई भौतिक जगत में कोई ब्रिज है, कोई पुल है भौतिक संसार को पार करने के लिए, तो वो है श्रीमद् भागवतम। श्रीमद् भागवतम भौतिक संसार को तार से तरने के लिए है। तो जब हम दूसरों जीवों के प्रति उसको तारने के लिए हाँ, श्रीमद् भागवत अर्पण करते हैं, हाँ, अपनी क्रेडिट या अपना नेम फेम बढ़ाने के लिए नहीं, हाँ, किसी को पता भी न चले कि हम कितने भागवतम सेट ऑफर करते हैं, लेकिन जीवों के कल्याण के लिए ये चीज हमारा ध्यान में रखना है। तो श्रीमद् भागवतम जो है ये बहुत गुप्त तरीके से भी भगवान के सामने भी ये श्रीमद् भागवत जो है Bhadra Purnima को अर्पण करना चाहिए। तो आइए अभी देखते हैं कि अलग-अलग एपिसोड में श्रीमद् भागवत की महिमा कैसे आगे बढ़ी। तो हम शुरू करते हैं, पहले पद्म पुराण से लिया, अभी शुरू करते हैं श्री चैतन्य महाप्रभु से। श्री चैतन्य महाप्रभु जो कि भगवान के भक्त रूपी अवतार हुए और श्रीमती राधा रानी का प्रेम का आस्वादन का प्रचार करने के लिए। अभी देखें कि श्री श्री चैतन्य महाप्रभु कौन है। तो जैसे कि हम देखते हैं, अभी राधाष्टमी गई, हमने देखा कि राधा रानी कौन है। राधा रानी जो है, करुणा कुरु मही करुणा भरिते सनक सनातन वर्णित चरिते राधे जय जय माधव दाईते गोकुल तारुणी मंडल माहिते। ये श्रीमती राधा रानी, अगर करुणा की जो पराकाष्ठा है, करुणा की कोई सीमा नहीं होती, लेकिन अगर करुणा की भी सीमा हो जाए, हाँ, वो करुणा की सीमा का जो स्वरूप है वो है श्रीमती राधा रानी। और वो भगवान को अति प्रिय आनंद देने वाली आह्लादिनी शक्ति है। और भगवान उनकी सेवा से श्रीमती राधा रानी का ऋण चुका नहीं पाए, तब भगवान अपने आप को परिवर्तित करके श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए। अभी श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु राधा रानी का हृदय लेकर प्रकट हुए हैं।
और वो अपने वक्षस्थल में श्रीमती राधा रानी का हृदय का ऑपरेशन कर रहे हैं अपने हृदय में। चैतन्य महाप्रभु राधा रानी का महिमा की आस्वादन करने के लिए प्रकट हुए और अपने हृदय में राधा रानी का हृदय का ऑपरेशन कर रहे हैं, मतलब उसको विस्तार से सूक्ष्म नजर से देख रहे हैं कि ऐसा क्या भाव है राधा रानी में जिसको मेरी सेवा करके आनंद होता है। वो सेवा ने मुझे खरीद लिया है। भगवान भक्त वत्सल है, राधा रानी भक्त शिरोमणि है। तो वो सेवा को भगवान ने देखा कि भगवान कहते कि मुझे भी खरीद लिया, मुझे भी ये उनका वक्षस्थल में अपना राधा रानी का हृदय लेकर आना पड़ा। तो ये राधा रानी का हृदय कितना इंपॉर्टेंट है, जो सेवा का भाव है। तो उस हृदय में तहकीकात करते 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 चैतन्य महाप्रभु को कई चीजें मिली। उसमें सबसे पहले तो हम देखते हैं कि शिक्षाष्टक है, जो चैतन्य महाप्रभु की शिक्षा है। तो चैतन्य महाप्रभु की शिक्षा में उन्होंने क्या कहा, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, प्रति घरे घरे जइयो मांगो भिक्षा करो कृष्ण शिक्षा। तो जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, ये श्रीमती राधा रानी का कंडेंस करुणा का फॉर्म है। हम इसको ऐसे ही ले लेते हैं, ऐसे ही उसको स्लोगन पुकार लेते हैं। हम्म, ये स्लोगन मामूली नहीं है, इसके पीछे राधा रानी की करुणा का आ, क्या बोलते हैं, कंडेंस स्वरूप है कि जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश। तो ये चीज राधा रानी के हृदय में थी और वो चीज श्री चैतन्य महाप्रभु ने अपने आदेश में अपने मत रजू किया, तो उसमें बताइए। दूसरा, चैतन्य महाप्रभु ने कहा कि श्रीमद् भागवतम गोपी भर्तुपाद पद कमलय दास दासानुदासा, फिर कहा कि श्रीमद् भागवतम अमलम पुराणम, ये महापुराण है और अमलम जिसमें कोई दाग नहीं है। तो इसका मतलब होता है कि हम अगर किसी को कोई गिफ्ट देते हैं तो सर्वश्रेष्ठ गिफ्ट देनी चाहिए कि जो कि उसके लिए उसका जन्म मृत्यु जरा व्याधि को तोड़कर उसको गोलोक वृंदावन धाम प्राप्त हो, ऐसी भावना से गदगद होकर ऐसी उपहार देना चाहिए। और ये प्रचार का कार्य का एक हिस्सा है। और वो हमारे कितना सद्भाग्य है कि भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी ऐसे दिव्य कार्यों में हम सबको जुटा रखे हैं, चाहे गीता जयंती हो चाहे Bhadra Purnima हो। और इसके अंदर प्रभुपाद जी कहते हैं कि आप अगर आधा घंटा बोलोगे, एक घंटा लेक्चर लोगे तो लोग भूल जाएंगे, क्या, क्या पता उसके पास याद रहे ना रहे। लेकिन अगर आपने कलयुग का जो स्वरूप है, श्री भगवान श्री कृष्ण का स्वरूप है, वो श्रीमद् भागवतम है। अगर वो भागवतम अगर आपने किसी को दिया, जन्म मृत्यु जरा, अगर वो भी ज्यादा इच्छुक नहीं है तो भी भागवत उनके घर में रहेगा, कोई ना कोई उनके परिवार का व्यक्ति सदस्य इसका पठन करेगा और उसका उद्धार हो जाएगा। अगर आज नहीं करेगा तो उसका पुत्र प-, प-, प्रपौत्र कोई भी आकर इसका अभ्यास करेगा और उसका कल्याण हो जाएगा। तो ये भावना श्रीमद् भागवतम के अंदर भरी हुई है। एक बार आ, हाँ, चैतन्य महाप्रभु, चैतन्य महाप्रभु के बारे में बात कर रहे हैं तो उसमें देख रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु अपनी आचारी से ये सिखा रहे हैं, अपनी आचारी। चैतन्य महाप्रभु श्री जगन्नाथपुरी में गदाधर पंडित, जो कि श्रीमती राधा रानी का आविर्भाव है, वो गदाधर पंडित के पास जाकर टोटा गोपीनाथ में चैतन्य महाप्रभु ये श्रीमद् भागवतम हर रोज सुना करते थे। गदाधर पंडित वो पढ़ते थे और चैतन्य महाप्रभु सुनते थे। और वो एक बार भागवत नहीं पढ़ा, दो बार नहीं पढ़ा, दस बार नहीं पढ़ा, बल्कि 108 से भी अधिक बार श्री चैतन्य महाप्रभु ने श्रीमद् भागवत पढ़ा। तो उन्होंने अपने आचरण से भागवत का आस्वादन किया और आस्वादन करके बताया कि ये अमलम पुराण है, श्री चैतन्य मतमिदम। हाँ, चैतन्य महाप्रभु ने अपना मत रजू किया जो कि श्रीमती राधा रानी का हृदय से प्राप्त हो रहा है, राधा रानी के भाव में ये मत रजू किया है। दूसरी बात है कि जब एक बार नारद मुनि को पूछा गया कि श्रीमद् भागवत कैसे हमें सुनना चाहिए और कितनी बार सुनना चाहिए, तो नारद मुनि कहते हैं, नारद मुनि के शब्दों बता रहे हैं, सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा, यस्य स्मरण मात्रेण हरिचित्तं समाश्रयेत्। सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा, यस्य स्मरण हरि चित्तम समाश्रय उसको सदा इसका सेवन करना चाहिए। और जो सदा सेवन करता है, भगवान श्री कृष्ण उसके हृदय में स्थिर होकर स्थापित हो जाते हैं। यस्य स्मरण मात्रेण हरि चित्तम समाश्रय उसका स्मरण मात्र से हरि श्रीमद् भागवत का भगवान जो है उसके हृदय में स्थापित हो जाता है। तो ये श्रीमद् भागवत पूरी दुनिया को वितरित करने के लिए भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी ने कितनी मेहनत की है। ये चैतन्य महाप्रभु की प्रणालिका है। हाँ और आप देखते हैं कि ये ओरिजिनल प्रणालिका तो आप देखते हैं कि नारद मुनि के द्वारा व्यासदेव जी को उपदेश दिया। सबसे पहले व्यासदेव जी ने भागवत अपने पुत्र सुखदेव गोस्वामी को सुनाया था। उससे भी पहले अनंत शेष पाताल लोक में चार सनत कुमार को सुना रहे थे। अलग अलग इसकी चैनल है। तो व्यासदेव जी के द्वारा सुखदेव गोस्वामी को प्राप्त हुआ और सुखदेव गोस्वामी जो कि राधा रानी के परम शिष्य है। कोई भी पेड़ के ऊपर शुक यानी कि तोता, हाँ, वो राधा रानी के शिष्य हैं, मैसेंजर है राधा रानी के। और वो तोता जैसे कि आम के पेड़ पर बैठता है तो जो आम चख लेता है वो आम अति मधुर अति मीठी हो जाती है। और जो जब सुखदेव गोस्वामी के मुख से श्रीमद् भागवत की कथा का प्रवाह निकला, किसके लिए निकला? परीक्षित महाराज के लिए। परीक्षित महाराज कौन है? तो आप देख सकते हैं कि वो अभिमन्यु के पुत्र थे। तो अभिमन्यु कौन था? अर्जुन का पुत्र था। भगवान ने भगवत गीता किसको सुनाई? अर्जुन को सुनाई। और उनके प्रपौत्र को यानी कि परीक्षित महाराज को सुखदेव गोस्वामी श्रीमद् भागवतम सुना रहे हैं। और पीबत भागवतम रसमालयम, ये भागवत पीने जैसा है। हाँ, हम तो कभी इच्छा से अनिच्छा से भागवत सुनने के लिए आते हैं, या तो बैठते एक घंटा हो गया तो समय की घड़ी को देखते हुए। लेकिन परीक्षित महाराज ने सात दिन और सात रात, हाँ, दिन रात निर्जला और बिना अन्न रात दिन श्रीमद् भागवत का आस्वादन किया। और किसके किसके द्वारा? सुखदेव गोस्वामी के द्वारा, राधा रानी के शिष्य के द्वारा।
ये आस्वादन किया। और परीक्षित महाराज ये आस्वादन करके सात दिन के बाद पर, जब शुकदेव गोस्वामी ने पूछा कि अभी तुम्हारे पास कोई संशय है, कोई डाउट है तो बताइए, तब वो, वो कहते हैं कि अभी मुझे कोई डाउट नहीं है। तब जब शुकदेव गोस्वामी प्रयाण किया और परीक्षित महाराज को अपना श्राप उन्होंने सहर्ष स्वीकार करके गोलोक वृंदावन धाम की प्राप्ति हुई। वो बात जब शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को सुना रहे थे, ये बात सुत गोस्वामी सुन रहे थे और वो सुत गोस्वामी कहते हैं कि ये श्रीमद् भागवत भागव भाद्र महीना की पूर्णमासी को उपहार में देना चाहिए। तो ये एक आध्यात्मिक प्रमाण है कि ये भागवत कितनी कीमती है। अभी भागवत जो है दो तरह, भागवत का दो इलाज है। One should live like a person Bhagavat. Bhagavat हमें लिविंग एजुकेशन भी देता है और लिविंग एजुकेशन भी देता है। ये जगत से कैसे प्रयाण करना चाहिए, ये लिविंग एंड लिविंग दोनों का प्रमाण श्रीमद् भागवत से प्राप्त होता है। <coughs> तो ये श्रीमद् भागवत जो है ये चैतन्य महाप्रभु हर रोज सुना करते थे। नारद मुनि कहते हैं सदा सेव्य सदा सेव्य। और अभी गुरु परंपरा से देखते हैं तो रूप गोस्वामी, प्रभुपाद जी के बारे में बात में आते हैं, रूप गोस्वामी ने भी लघु भागवतामृत का आ, प्रपादन किया, प्रतिपादन किया। सनातन गोस्वामी ने बृहद भागवतामृत बताया। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने भागवत की महिमा को बहुत विस्तार से समझाया। अभी आप आके देखते हैं कि चैतन्य महाप्रभु के जो सर्वश्रेष्ठ बृहद मृदंग के पार्षद है कौन? श्रीवास आचार्य। श्रीनिवास आचार्य को श्रीमद् भागवत कैसे प्राप्त हुआ, उसकी कितनी महिमा है, ये श्रीनिवास आचार्य के हृदय को समझकर हम एक उदाहरण के रूप में अपने लिए स्थापित कर सकते हैं कि श्रीनिवास आचार्य जो है वो हम जैसे पंच पंच तत्व महामंत्र बोलते हैं तो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौर भक्त वृंद, वो श्रीवास आदि यानी कि भक्तों का लीडर श्रीवास आदि गौर भक्त वृंद, तो वो श्रीवास आचार्य को श्रीमद् भागवत कैसे प्राप्त हुआ देखते हैं कि श्रीमद् भागवत को चैतन्य चरितामृत में ये वर्णन है कि उन्हों उनके पिता ने उनको कहा तो कि आप जाकर जगन्नाथपुरी में जाकर चैतन्य महाप्रभु के पास जाकर श्रीमद् भागवत सुनिए।
चैतन्य महाप्रभु के पास जाकर भागवत सुनने के लिए उनके पिता ने नवद्वीप से श्रीवास आचार्य को जगन्नाथपुरी भेजा। श्रीवास आचार्य जगन्नाथपुरी पहुँचे और वहाँ चैतन्य महाप्रभु के पास भागवत सुनने के लिए पहुँचे। तब देखा कि जगन्नाथपुरी में तो सभी भक्तगण रो रहे थे, रो रहे थे कि ये क्या हो रहा है। जब ये अनुभव किया तो पता चला कि श्री चैतन्य महाप्रभु अपने गोलोक गमन कर गए हैं। तो बड़े दुखी हुए कि अभी क्या होगा। तो दुख में रो रहे थे श्रीवास आचार्य कि अभी मुझे भागवत कौन सुनाएगा। तो जब रो रहे थे तो एक दिन दो दिन रोए रोए तो उनको रात में स्वप्न में श्री चैतन्य महाप्रभु आए और उन्होंने बताया कि आप रो मत, आप टोटा गोपीनाथ जाओ और गदाधर पंडित के मुख से श्रीमद् भागवतम सुनिए। तो वो वहाँ से गदाधर पंडित के पास गए। जगन्नाथपुरी में टोटा गोपीनाथ मंदिर है, वहाँ गदाधर पंडित का सेव्य अर्च विग्रह है, भगवान कृष्ण का बैठे हुए पद्मासन में अर्च विग्रह है। तो वहाँ पे गए श्रीवास आचार्य। तो वहाँ देखा कि उस जमाने में हमारी तरह बुक बुक छपी हुई नहीं होती थी। उस समय पेड़ के पत्तों में सही से लिखा गया श्रीमद् भागवत होता था, हाथ से लिखा गया। और श्री गदाधर पंडित चैतन्य महाप्रभु के गोलोक गमन के बाद वो भी बहुत जोर से रो रहे थे। इतना रो रहे थे कि उनका रोने का प्रभाव उनको पता ही नहीं था कि बिल्कुल बेहोश हाल में रो रहे थे, उनको पता ही नहीं था कि क्या हो रहा है। उनकी आँखों के आँसू से वो जो पेड़ के पत्तों से लिखा गया भागवत वो पूरा धो चुका था। तो जब ये श्रीवास आचार्य पहुँचे और गदाधर पंडित को बताए कि आप हमें भागवत सुनाइए, तब उन्होंने देखा तो पेड़ के पत्ते से पूरी स्याही निकल गई थी आंसुओं की धारा से। जब ये उनको एहसास हुआ कि ये भागवत पढ़ नहीं सकते, तब उन्होंने श्रीवास आचार्य को आदेश दिया कि आप दक्षिण भारत जाइए, वहाँ कोई संस्कृत विद्वान पंडित को प्रार्थना कीजिए और उनके हाथों नए पेड़ के पत्तों पर ऑर्गेनिक साई साई से, केमिकल वाली साई नहीं, ऑर्गेनिक साई से श्रीमद् भागवत लिखवाइए और वो लेकर आइए, मेरे पास लाइए, तब मैं आपको पढ़ के पूरा भागवत सुनाऊँगा। गदाधर पंडित ने ये बात कही। श्रीवास आचार्य चल पड़े दक्षिण भारत की ओर।
और दक्षिण भारत की ओर जाते जाते उनको दक्षिण भारत में एक योग्य ब्राह्मण भक्त कैंडिडेट मिला कि जो भागवत लिखने के लिए ये तैयार हो गए। तो इसमें क्या क्या आवश्यकता है? पेड़ के पत्ते इकट्ठे करने हैं, अठारह हजार श्लोक है, पेड़ के पत्ते को इकट्ठा करना है, उसको साफ करना है, उसकी शाही की जो ऑर्गेनिक शाही है उसका अरेंज करना है, योग्य ब्राह्मण को ढूंढना है, वो भक्त ब्राह्मण होना चाहिए, संस्कृत का स्कॉलर भी होना चाहिए। ऐसे सब इकट्ठा करके श्रीवास आचार्य ने वो ब्राह्मण भक्त के द्वारा भागवत लिखवाया। वो भागवत लिखकर एक साल बीत गया भागवत लिखते लिखते। एक साल के बाद जब वो वापस लौटे जगन्नाथपुरी भागवत को लेकर, तब सब फिर से जगन्नाथपुरी में रो रहे थे। बोले कि, कि, क्यों रो रहे हैं? तो बोलते हैं कि गदाधर पंडित गोलोक गमन कर गए हैं। तो श्रीवास आचार्य को इतना दुख हुआ कि मेरे नसीब में क्या श्रीमद् भागवत है कि नहीं। श्रीमद् भागवत अभी पहले चैतन्य महाप्रभु चले गए, फिर श्रीमद् भागवत चला गया, अभी गदाधर पंडित चला गया, तो मैं किससे भागवत सुनूँगा? तो वो बड़े दुखी थे, दुखी हृदय में रोया करते थे। देखिए कितने रोने के बाद, आक्रंद के बाद श्रीवास आचार्य को भागवत से लौल्यम था, क्योंकि पिता का आदेश था। अभी ये गदाधर पंडित वो रो रहे थे, दो दिन के बाद उनको स्वप्न में गदाधर पंडित आए और गदाधर पंडित ने कहा कि तुम जाकर वृंदावन जाओ और जाकर वहां रूप और सनातन गोस्वामी हैं, उनके द्वारा श्रीमद् भागवत सुनो। तो ये पूरा श्रीमद् भागवत को लेकर वो गए, वृंदावन में आए और वृंदावन में आकर सब देखा कि सब लोग वृंदावन में रो रहे हैं। तो बोलते क्या हुआ? तो बोलते कि रूप और सनातन गोस्वामी ने गोलोक गमन कर लिया है, इसलिए सब लोग रो रहे हैं। तो वो श्रीवास आचार्य अति दुखी हुए कि मेरे नसीब में क्या श्रीमद् भागवत नहीं है, क्या क्या हो रहा है। तो वो श्रीमद् भागवत रूप और सनातन गोस्वामी से सुनना था, लेकिन वो गोलोक गमन कर गए। फिर वो बड़े दुख दुख के साथ, आर्द्रता के साथ रो रहे थे। इतना रोना आक्रंद था भागवत के लिए कि उनको रूप और सनातन गोस्वामी स्वप्न में आकर कहे कि तुम जीव गोस्वामी के पास जाओ और वो तुम्हें भागवत सुनाएँगे। और वो भागवत के पत्ते को लेकर वो रूप सनातन गोस्वामी ने श्रीवास आचार्य को जीव गोस्वामी के पास भेजा। और जीव गोस्वामी ने राधा गोविंद देव मंदिर जो वृंदावन में है, वो गोविंद देव मंदिर में जीव गोस्वामी ने श्रीमद् भागवत की कथा श्रीवास आचार्य को सुनाई। देखिए, एक सच्चे भक्त को कैसे भागवत प्राप्त हुआ। उस जमाने में एक भागवत की लिपि प्राप्त करने के लिए इतनी तकलीफें थी। आजकल एसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी के अति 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 करुणा के द्वारा उन्होंने पूरी राधा दामोदर में बैठ के पूरी रात जग जग कर जीवों के कल्याण के लिए श्रीमद् भागवत को अंग्रेजी में अनुवाद किया। अंग्रेजी ऐसी भागवत नदी है, अंग्रेजी भाषा, कि जो दुनिया के सभी जीव तक पहुँच सकती है। तो उन्होंने पूरी रात बैठकर, रात को 10 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक श्रीमद् भागवत का ट्रांसलेशन राधा दामोदर मंदिर में किया। और वो रात को दामोदर मंदिर में ये ट्रांसलेशन करते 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 जब पूरा हो गया, तब उन्होंने अपने गुरु के आदेश के अनुसार पाश्चात्य जगत में जाने की कोशिश की। बड़े कष्ट के साथ खाली जेब, हाँ, वो अमेरिका जाने के लिए तैयारी में लगे। जब उनको अमेरिका जाने की टिकट प्राप्त हुई कार्गो शिप में सुमति मोरारजी के, देसाई के द्वारा, तब आ, किसी ने प्रभुपाद जी को पूछा कि प्रभुपाद जी आप अमेरिका जा रहे हो क्या? तो प्रभुपाद जी कहते हैं मैं अमेरिका नहीं जा रहा हूँ, श्रीमद् भागवत अमेरिका जा रहा है, मैं उनका दास बनकर उनकी सेवा के लिए जा रहा हूँ। तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानिना मानदेना कीर्तनीया सदा हरि। कि भागवत को कैसे पहुंचाना है, भागवत की महत्ता को कैसे बढ़ाना है। प्रभुपाद जी ने कैसे सोने के सिंहासन पे भागवत का वितरण किया। हाँ, दस साल तक 1955 से लेके 1965 साल तक दस साल में उन्होंने भागवत का सिर्फ प्रथम स्कंद अंग्रेजी में अनुवाद किया। दस साल लग गया एक स्कंद में, और वो सबसे स्ट्रांग था। और बाकी स्कंद के लिए अगर दस साल बिताएँगे तो 120 साल होगा। प्रभुपाद जी वो सोचे कि मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, मैं 120 साल तो ज़िंदा रहूँगा नहीं।
तो शायद मेरा मेरा ये जीवन पूर्ण हो जाए, लेकिन भागवत अगर मैं पूरा न कर पाऊं तो क्या होगा, तो मैं भागवत सबको नहीं पहुंचा पाऊंगा। इसीलिए उन्होंने पूरा भागवत के सभी स्कंधों का रस खींच खींच कर पहले स्कंद में भर दिया। तो प्रभुपाद जी का दिव्य दृष्टि था, वो अपनी आयु को देखते हुए पूरी भागवत पूरा करने की उनको आयु मिले या ना मिले, इस भाव से उन्होंने पूरा भागवत का अमृत पहले स्कंद के अंदर ठास ठास कर भर दिया। दूसरा इनका दिव्य दृष्टि ये था कि आज का कलयुग का मानवी मंदाहा सुमंद मतयो मंद भाग्य उपद्रता, ऐसी अवस्था में उसको भागवत के प्रति दिलचस्पी नहीं है जैसी ये श्रीवास आचार्यों को थी। तो ऐसे मंद बुद्धि वाले मनुष्य को जो अपना उद्धार को, अपने कल्याण को नहीं देख सकते, ऐसे मनुष्य को अगर बारह स्कंद होगा तो बहुत लंबा भागवत शायद वो पढ़ते पढ़ते रास्ते में छोड़ दे, शायद उनका रस निकल जाए, क्योंकि उनका पापों से भरा हुआ है, कलयुग का जीव है। इसलिए करुणा करके उन्होंने पहले स्कंद में सब कुछ पर्याप्त मात्रा में भर दिया, ताकि अगर कोई लोग भागवत को बीच में से छोड़ देते हैं तो अभी पहला स्कंद में उसको पूरा अमृत प्राप्त, पूरा सार प्राप्त हो जाएगा। ये प्रभुपाद जी की करुणा थी। और प्रभुपाद जी ने श्रीमद् भागवत को अपने हृदय के गदगद भाव से लिखा है और पारदर्शक माध्यम से लिखा है, शास्त्र को, पुराणों को कोट करके लिखा है, अपनी नमक मिर्ची नहीं छिटकी है। ऐसा श्रीमद् भागवत को लेकर वो अमेरिका गए, भागवत उनको लेकर अमेरिका गया। तो ये भागवत की महत्ता को समझना है हमारे जीवन में कि प्रभुपाद जी ने भागवत को अंग्रेजी में अमेरिका में पहुंचाया और उसके बाद में सौ भाषाओं में अमेरिका में पांच हजार साल में पहली बार ट्रांसलेट किया और पूरे विश्व के जीवों तक श्रीमद् भागवतम प्रभुपाद जी के द्वारा सर्वप्रथम पहुंचा। तो प्रभुपाद जी ने अपना जीवन, जो कि राधा रानी की परंपरा में सम्मिलित है, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, चैतन्य महाप्रभु, श्रीवास आचार्य और प्रभुपाद जी, ये सब राधा रानी के शिष्य हैं। और उनका जीवन का ध्येय क्या था? श्रीमद् भागवत हर एक जीव को पहुंचाना। अगर हम अपने पूर्ववर्ती आचार्यों के पद चिन्हों का अनुसरण करना चाहते हैं तो हमें श्रीमद् भागवत जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश की तरह भागवत घर घर पहुंचाना चाहिए।
ये श्रीमद् भागवत ऐसा अमृत तुल्य है कि इसकी कोई सीमा इस भौतिक जगत का कोई शब्द नहीं कर सकता। ये श्रीमद् भागवत, ये भगवान कृष्ण का शाश्वत स्वरूप है। भगवान जैसे कि श्रीमद् भागवत में पहला स्कंद का तीसरा अध्याय का तैतालीसवां श्लोक वन थ्री फोर्टी थ्री में कहा गया है, कृष्णे स्वधामोपगते धर्म ज्ञानादि सह कलौ न, कलौ नष्ट दृशामेश पुराणाको धुनोदितः। ये श्रीमद् भागवत ने जब द्वापर के अंत में भगवान श्री कृष्ण गोलोक गमन किए अपनी लीला पूरी करके, उसके बाद धर्म ने किसका आश्रय लिया? वो आश्रय धर्म ने श्रीमद् भागवत का आश्रय लिया। और वो श्रीमद् भागवत भगवान का वांगमय स्वरूप है। अलग अलग स्कंद भगवान के अलग अलग अंग हैं। और वो भागवत जब हम कृष्ण को दूसरों को पहुंचाएँगे भागवत के रूप में, तो गीता में भगवान कहते हैं, ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम, मम वर्तमान वर्तन्ते मनुष्य पार्थ सर्वशम। कहते हैं कि भगवान कहते हैं कि जो जिस तरह से मुझे भजता है उसको उस तरह से मैं फल दे, दे प्रदान करता हूं। तो जब आप सभी जीवों के कल्याण के लिए श्रीमद् भागवत को पहुंचाओगे और अपने हृदय के गदगद सिंहासन पर बैठा कर अपने मस्तिष्क पे धारण करके पहुंचाओगे, भगवान शिव की तरह, भगवान शिव ने गंगा को मस्तिष्क में धारण किया है, ऐसे भागवत को मस्तिष्क में धारण करके अगर जीवों को पहुंचाओगे तो कृष्ण जिसको दिया है, भागवत यानी श्री कृष्ण, और कृष्ण अगर दूसरों को बांटोगे तो कृष्ण आपको मिलना तय हो जाएगा। और यही है, हमें भगवान अपने स्वधाम ले जाएंगे, परमाम गति, दिव्य गंतव्य प्राप्त हो जाएगा। तो दिव्य गंतव्य प्राप्त होने का ये क्लू हमें शास्त्र से ही लेना चाहिए, पूर्ववर्ती आचार्यों से लेना चाहिए, शास्त्रों के अनुमोदन से लेना चाहिए। इसके अंदर काफी गहरा गूढ़ार्थ है, गहरी। हम नहीं, कभी-कभी हम पूरे भागवत को हमारे अंदर अगर कलमश है तो हम पूरे भागवत को नहीं समझ सकेंगे, लेकिन प्रभुपाद जी का अमृत, भगवान का अमृत एज it is दूसरों को, दूसरों को प्रदान करेंगे, उसके परिवार में आज नहीं तो कल कोई ना कोई ऐसा आएगा जो भागवत पढ़ेगा। और प्रभुपाद जी कहते हैं कि अगर आप आधा घंटा एक घंटा भागवत के बारे में बोलेंगे तो उसके पौत्र प्रपौत्र थोड़ी याद रखकर बैठेगा, लेकिन भागवत अगर आप प्रदान करेंगे, भगवत गीता प्रदान करेंगे, तो ये जीवों का वास्तविक कल्याण होगा।
प्रभुपाद जी जहां जहां पर विचरण किए 1965 से लेकर 1977 तक, हम्म, 1965 से 1977 तक प्रभुपाद जी जहां जहां गए तो सबसे पहले वहां के मंदिर के प्रेसिडेंट और लीडर को पूछते थे, श्रीमद् भागवत का वितरण कैसे हो रहा है। उनको और कहीं भी दिलचस्पी नहीं थी प्रभुपाद जी को, भागवत का वितरण कैसे हो रहा है, क्योंकि जिन्होंने अपना हृदय, अपना तन मन सब कुछ भागवत को समर्पित किया है, अपना जीवन भागवत को समर्पित किया है, वो स्वयं भी पर्सन भागवत है प्रभुपाद जी। पर्सन भागवत, वो दिव्य भागवत के रूप में लिपि अवतार में शास्त्र के रूप में समर्पित किया है। ये भागवत का वितरण कैसा चल रहा है, प्रभुपाद जी सिर्फ हर एक सेंटर में जाते थे तो सबसे पहला प्रश्न यही करते थे। तो भागवत डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो बृहद मृदंग है। हम मंदिर में मृदंग बजाएंगे तो इसका आवाज मंदिर तक फैलेगा, भगवान की महिमा का गुणगान कीर्तन मंदिर की सीमाओं तक रहेगा। लेकिन श्रीमद् भागवत डिस्ट्रीब्यूट होगा तो पूरे ब्रह्मांड में एक मृदंग बजेगा, जिसको कहते हैं बृहद मृदंग। तो ये बृहद मृदंग का हमें वितरण करना चाहिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे हमें समझ में आए ना आए, हमारा कलमशग्रस्त माइंड कहे ये तो पैसों का मामला है, तो कभी कोई भी दुनिया का पैसा भागवत नहीं खरीद सकता। आप देखते हैं कि श्रीवास आचार्य को भागवत कैसे प्राप्त हुआ। हमें तो प्रिंटिंग प्रेस के रूप में सीधा तैयार प्रभुपाद जी के द्वारा टीस्पून फीडिंग का भागवत मिल रहा है और उसमें भी हमें पैसा दिख रहा है। हमारा कितना कलमशग्रस्त अवस्था है कि हम आठ दस हजार रुपये के पीछे भगवान को छोड़ देने के लिए तैयार हैं। हमारे पास यथाशक्ति हर एक व्यक्ति को भाद्र पूर्णिमा को एक वाव लेना, एक प्रण लेना चाहिए कि हमें श्रीमद् भागवत को डिस्ट्रीब्यूट करना ही है। अगर हम अपने पूर्ववर्ती आचार्यों को, गुरु को प्रसन्न करेंगे तो भगवान प्रसन्न होंगे। प्रभुपाद जी ने, हमारे गुरु महाराज ईश्वरी ने जय पताका स्वामी आचार्य गुरु महाराज को आदेश दिया है कि आपको भी हर साल लाखों की मात्रा में पुस्तक वितरण करना है। और गुरु महाराज अपने शिष्यों के द्वारा ये जवाबदारी हर साल निभा रहे हैं, निभा कर आ रहे हैं।
तो हमें भी अपने गुरु को प्रसन्न करने के लिए, प्रभुपाद जी के हृदय को जीतने के लिए, भगवान के हृदय में अपनी पोजीशन भगवान की प्रसन्नता के लिए स्थापित करने के लिए, हमें एक पागल की तरह, हाँ, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, जारे देखो तारे कहो श्रीमद् भागवतम का वितरण, ये चीज हमारे अंदर प्रस्थापित होनी चाहिए। जैसा नवंबर मास, अक्टूबर नवंबर आता है, हम पागल की तरह नाचना चाहिए। अभी तो भागवत वितरण का माहौल आ गया, उत्सव आ गया, हाँ, दिसंबर आ गया, अरे अभी तो भगवत गीता का डिस्ट्रीब्यूशन का उत्सव आ गया। क्योंकि उनके तात्पर्य, उनके एक एक वाक्य के लिए हमारे प्रभुपाद जी ने कितनी मेहनत की है। क्या उनका ऋण हम चुका पा, चुका सकते हैं? कभी नहीं चुका सकते। जैसे कि रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी ने लघु भागवतामृत और बृहद भागवतामृत लिखा, लेकिन विश्वनाथ चक्रवर्ती ने उनको डिटेल में समझाया। और हम कलयुग के मंद मंद बुद्धि वाले मानवी हैं, हमें पूर्ववर्ती आचार्य प्रभुपाद जी जैसे दिव्य भागवत ग्रंथ को अगर हम सबको बांटेंगे तो प्रभुपाद जी के हृदय को जीत पाएँगे। और जो गुरु को प्रसन्न कर सकता है वो भगवान को प्रसन्न कर सकता है, ये शास्त्र में दिया गया है, ये बात बताई गई है। तो हमें ये समझना चाहिए कि श्रीमद् भागवत का डिस्ट्रीब्यूशन कितना महत्वपूर्ण है हमारे जीवन से भी ज्यादा। हमारे आचार्य प्रभुपाद जी के एक शिष्य गौर गोविंद स्वामी महाराज उड़ीसा के थे। वो गौर गोविंद स्वामी महाराज को वो हर दिन श्रीमद् भागवत का आ, लेक्चर देते थे, हर दिन। और जिस दिन वो ट्रैवलिंग में है या कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज नहीं किया है, जिस दिन उन्होंने भागवत के बारे में चर्चा नहीं की तो उनका सर दर्द करता था और वो दबाव से नहीं मिटता था। वो कहते थे मेरा आज बहुत सर दर्द हुआ है क्योंकि आज भागवत की कथा नहीं हुई। और जब फिर वो भागवत पढ़ने बैठ जाते थे, कोई अपने शिष्य श्रवण को भागवत की बातें सुनाने के लिए बैठ जाते थे, तब उसका सर दर्द चला जाता था। और हमारी दुर्दशा देखिए, हमें भागवत क्लास अटेंड करने के लिए सर दर्द होता है, नींद आती है। ये हमारी दुर्दशा है। हम कैसे दूसरों को भागवत समझाएँगे? इसीलिए प्रभुपाद जी का भागवत एज इट इज सबको बांटे, पागल की तरह। पागल की तरह क्यों? जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, ऐसा क्यों? क्योंकि राधा रानी का, राधा रानी का हृदय पुकार रहा है ये। गोपियां इवन गोपी गीत में कह रही है भगवान की महिमा के बारे में। तव कथामृतम तप्त जीवनम कविभिरीडितम कल्मष श्रवण मंगलम श्रीमदाततम भुवि गृह्णन्ति ते भूरिदा जना, भुवि गृह्णन्ति ते भूरिदा जना। गोपियां कह रही है तव कथामृतम तप्त जीवनम, और कहते हैं भुवि गृह्णन्ति ते भूरिदा जना, जो भगवान की कथा, भगवान की महिमा दूसरों को पहुंचाएगा। गोपी का शब्द, गोपियों का शब्द है कि भुवि गृह्णन्ति ते भूरिदा जना, वो मनुष्य में सबसे बड़ा बुद्धिमान है। ये गोपियों की मत है। गोपियों ये भाव में रहती थी जो भगवान को आकर्षित कर गई, और वो राधा रानी का हृदय लेकर चैतन्य महाप्रभु अपने आप को परिवर्तित हो गए, और वो उनके परंपरा में आए हुए आचार्यों ने भागवत के पीछे अपना जीवन समर्पित किया। प्रभुपाद जी तक उन्होंने अपना जीवन समर्पित किया। और वो भागवत के लिए हमारे अंदर कोई रस नहीं है, कोई दिलचस्पी नहीं है, कोई लौल्यम नहीं है। कैसी दुर्दशा है हमारी। तो ये भागवत हमें डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए पागल की तरह। हम देखते हैं प्रभुपाद जी के दूसरे शिष्यगण गौर गोविंद स्वामी महाराज को तो सर दर्द होता था। आइए तमल कृष्ण गोस्वामी महाराज को देखते हैं। तमल कृष्ण गोस्वामी महाराज प्रभुपाद जी मंदिर पहुंचे उससे पहले रात को ढाई बजे, मंगला आरती से भी पहले, हाँ, वो दो बजे ढाई बजे भागवत का अभ्यास करते थे। कौन? तमल कृष्ण गोस्वामी महाराज। तो ये हम देख सकते हैं कि कैसे उनके शिष्यों ने इसकी तीव्रता को ग्रहण किया है एकाग्रता से। ये भागवत रूपी एक सूर्य है। ये सूर्य अपनी टॉप मोस्ट सिचुएशन में है। ये top most situation Bhadra Purnima के दिन, और उस दिन परीक्षित महाराज को शुकदेव गोस्वामी ने भागवत सात दिन की मात्रा में सुनाकर पूर्णाहुति हुई थी। उस पूर्णाहुति को मनाने के लिए सुत गोस्वामी कह रहे हैं कि ये भागवत इस ब्रह्मांड के अंदर अगर कोई हमारा जीव का तारक है, जीव का भगवान का प्रेम प्रदान करने वाला है, जो कोई भी तरह का हमें बहकाता बहकाता नहीं है या आ, क्या बोलते हैं बढ़ाकर उपदेश नहीं देता, बल्कि ओरिजिनल पारदर्शक कृष्ण के प्रेम का आस्वादन करवाता है। इसीलिए शुरुआत में कह दिया हाँ, कि इसमें जो कचरा है सकाम कर्मों का उसको पहले से रिजेक्ट कर दिया। धर्मो प्रोजित कैतव निर्मत सराणाम सताम, हाँ, उसमें कैतव धर्मों को पहले ही रिजेक्ट कर दिया। और उसके बाद में कहा पिबत भागवतम रसमालयम, वहां से शुरुआत हो गया। तो ये श्रीमद् भागवत है कि ये भगवान के धाम का अमृत है। कई बार हम देखते हैं कि देवताओं गण तो समुद्र मंथन से अमृत निकले तो वो अमृत पीने के लिए बड़े दिलचस्प थे। वो अमृत आज भगवान की और गुरुओं की कृपा से, राधा रानी की कृपा से हम तक पहुंच चुका है भागवत के रूप में। लेकिन हम ऐसे अनाड़ी हैं कि ये भागवत का अमृत का हमें अनुभव नहीं हो रहा है। तो ये हमारी दुर्दशा के लिए हमें आक्रंद से रोना चाहिए कि कब हमारे हृदय में श्रीमद् भागवत प्रस्थापित होगा। हमारे पूर्ववर्ती आचार्य जिन्होंने सबसे पहले भागवत वितरण किया था वो कौन थे? श्रीनिवास आचार्य, नरोत्तम दास जी, श्यामानंद प्रभु। ये हमारी परंपरा के सबसे पहले आचार्य हैं जिन्होंने श्रीमद् भागवत का बुक डिस्ट्रीब्यूशन किया। और ऐसी अवस्था में हमें अपने हृदय के सिंहासन पर बिठाकर श्रीमद् भागवत दूसरों को पहुंचा सकते हैं। अभी देखते हैं कि रूप गोस्वामी कहते हैं अपनी नेक्टर ऑफ इंस्ट्रक्शन में, वो कहते हैं चौथा श्लोक में, ददाति प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति पृच्छति भुंक्ते भोज्यते चैव षड्विधम प्रीति लक्षणम। षड्विधम प्रीति लक्षणम कहते हैं कि अगर हमें किसी को दान देना है, भेंट देना है, दान लेना भी है, दान देना भी है, हाँ, आ, किसी का मन की गुप्त बात को अपनी बात बताना भी है और किसी की बात को अपने हृदय में स्वीकारना भी है। हाँ, फिर किसी के घर जाकर प्रसाद स्वीकारना भी है और किसी को अपने घर में बुलाकर प्रसाद खिलाना भी है। और ये दान अगर किसी को देना है तो सर्वश्रेष्ठ दान देना है, जो कि श्रीमद् भागवत से बढ़कर नहीं है हमारे पास। और वो चीज किसके बीच में प्रीति लक्षण है? भक्तों के बीच में प्रीति लक्षण है। हम अगर अभक्तों को भी देंगे वो भी भागवत के स्पर्श से भक्त बन जाएगा। तो ये ददाति प्रतिगृह्णाति। तो रूप गोस्वामी भी उपहार देने के अनुमोदन करते हैं कि कैसे हमें भक्तों के साथ व्यवहार करना है, कैसे जीवों के कल्याण। जो व्यक्ति भगवान का शुद्ध भक्त है उसको सभी दुनिया में अभक्त में भी हमारे जो सकाम कर्मी लोग अभक्त को अलग देखते हैं, उसमें भेद देखते हैं, लेकिन शुद्ध भक्त को अभक्त भी भक्त दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वो भगवान का अंश है।
इसलिए जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, जारे देखो तारे कहो श्रीमद् भागवतम वितरण। ये भाद्र मास की पूर्णिमा का एक दिन का अवसर दो दिन तीन दिन के अंदर आ रहा है। हाँ, हमारे जैसा कोई मूर्ख नहीं होना चाहिए हमें कि हम घर में बैठे रहे, हम बाहर निकल जाए और कैसे भी कम से कम हमारी यथाशक्ति एक दो सेट पांच सेट भागवत वितरण करें। हमारी प्रभुपाद जी की, हमारी इस्कॉन की प्रणालिका में एक भक्त है वैशासिका प्रभु। वैशासिका प्रभु हर साल एक वाव लेते हैं कि मैं इतने मंदिरों को प्रोत्साहन देकर इतने हजार भागवतम सेट वितरित करूंगा। हर साल वो यूरोप में, अमेरिका में ऐसा वाव लेते हैं। और वैशासिका प्रभु कहते हैं कि इस 2024 में मैंने वाव लिया है, मैं 67,000 भागवत वितरित करूंगा। 67,000 भागवत सेट में सभी मंदिरों के जरिए और उनके अनुयायियों के जरिए 67,000 भागवत वितरण करेंगे। इतनी कड़ी, इतना कड़ा ध्येय उन्होंने लिया है और वो हर साल अपना ध्येय पूरा करते हैं।
हरि बोल हरि बोल।
ला, लास्ट साल, लास्ट ईयर उन्होंने वाव लिया था साठ हजार भागवतम सेट वितरित करेंगे और उन्होंने वो कार्य किया।
हरि हरि बोल।
हाँ, तो ये हमें श्रीमद् भागवत की महिमा को देखकर, श्रीमद् भागवत का इम्पोर्टेंस देखकर, भगवान का अनुकंपा को देखकर जो, जो हमें मिली है वो पागल की तरह दूसरों को भी पहुंचाए। ये भक्त का लक्षण है। भक्त का लक्षण लेना लेना नहीं है, बल्कि देना देना है। हाँ, तो ये भक्त का लक्षण है। आइए अभी देखते हैं कि वामन द्वादशी कल आ रही है। वामन द्वादशी के बारे में तो हम देखते हैं कि वो जो प्रकट हुए भगवान वामन रूप में, ब्राह्मण के रूप में बलि महाराज के सामने प्रकट हुए। बलि महाराज जो है नवधा भक्ति के आत्मनिवेदन के आचार्य हैं और वो अपने गुरु शुक्राचार्य के पास असुर के कुल में थे, प्रहलाद महाराज के कुल में है, लेकिन उन्होंने गुरु को भी अनादर करके भगवान को समर्पित किया अपने आप को आत्मनिवेदन के भाव में। और परिणाम क्या हुआ? आज भगवान उनके द्वारपाल हैं। तो ऐसे भगवान जो भक्त वत्सल है, हाँ, केशवाधृत वामन रूपा जय जगदीश हरे, हरे मुकुंदा जय जगदीश हरे। ये इस वामन देव भगवान की आविर्भाव तिथि कल आने वाली है, इसलिए आज एकादशी के दिन 12 बजे तक, दोपहर 12 बजे तक निर्जला उपवास भक्त लोग करते हैं, ताकि कल एकादशी का ब्रेकिंग सही टाइम पे हो। और जरूर से बलि महाराज के बारे में श्रीमद् वामन देव के अवतार के बारे में हम भागवत से पढ़ाई करना या सुनना की कोशिश ज़रूर करें। तो इसके साथ समय हो चुका है, मैं अपनी वाणी को विराम देने जा रहा हूँ। इस क्लास की कोई भी स्वीकृति है, मेरे गुरु महाराज his holiness जय पताका स्वामी आचार्यपाद गुरु महाराज और भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी की है। इस क्लास के अंदर कोई भी गलती, त्रुटि या क्षति रह गई है, मेरी अपनी है, कृपया मुझे क्षमा करें। वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, गुरुदेव महाराज की जय, श्रीमद् भागवतम की जय, समावेत भक्त वृंद की जय।
जय जय
आइए हम एक बार गुरु महाराज के लिए हरे कृष्ण महामंत्र बोलते हैं।
जय।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। श्रीमद् भागवतम की जय।
हरि बोल हरि बोल।
किसी का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं।
बहुत।